अपना ध्यान अपने काम पर रखो और दुनिया का जो काम है उन पर छोड़ दुनिया का काम है आपके काम में कमिया निकालना आपका काम है अपने काम को अच्छे से करना तो आप अपना काम करो दुनिया को उनका काम करने दू सक्सेस ओवरनाइट नहीं मिलती है ओवरनाइट के पीछे दो साल, पांक साल, दस साल की मेहनत होती है एक पुरा बेस बनता है, फाउंडेशन बनती है तब जाके रिजल्ट आता है जितनी भी बड़ी सक्सेस अचीज कर लो लाइक में हमेशा वैसे ही रहो जैसे के आप अंदर से एक्चुल में हो कुछ बनने की कोशिश मत दो अगर आपकी नियत साफ है और आप अपने काम पे फोकस करते हो और एक दिन ऐसा आता है जब आपका काम बोलने लग जाता है तो अपने आप ही वो लोग जो आपको लटा बोल रहे है वो बोलना बंद कर देंगे सोचने में टैक्स लगता है तो चाहिए छोटा सोचो चाहिए बड़ा सोचो मेहनत बराबर है तो सोचना है तो कुछ बड़ा सोचते है ना बड़े सपने देखो बड़े गोल होने चाहिए बड़ा चीट करो गलत मत करो किसी के साथ भी प्रोफेशन के साथ साथ में पैशन को भी रखो इसलिए कि वहाँ से पैसा कमाना है इसलिए कि लाइफ नहीं तो बहुत ही बोरिंग हो जाएगी आपकी जिन्दगी में क्या-क्या प्रॉब्लम है वहाँ से इंस्पायर होगा कि मुझे इन problems के solutions निकालने है कोई मेरे साथ नहीं है मैं अकिला खड़ा हूँ लेकि मैं निकालूँगा solutions strong बनते है problems से failure से struggle से success से नहीं success से तो दिमाग खराब होता है हम सबका education का सबसे बड़ा goal ये होना चाहिए कि एक इनसान का दिमाग खुल जाए उसके दिमाग में एक possibility mindset आगा ना कि एक limited mindset हो कि बस ये हो गया तो बहुत है we have got limited time तो उस limited time में आप क्या कर रहे हो उस time को कैसे use कर रहे हो वो बहुत important होता है आपको पता है कि मैं यहाँ पर गरबढ कर रहा हूँ वही रोक लिया तो बज़ जाओगे कोई भी problem कितनी भी बड़ी आपको लग रही हो उस time पे यानि आज हो सकता है आप लोग की life में कोई बहुत बड़ी problem हो लेकिन वो आज बड़ी लग रही है आने वाले एक साल तक अगर आप हिम्मत रखते हो तो बदले में मुझे उसको उतना ही वापिस करना है इसको बोलते है win-win situation इसको बोलते है एक fair dealing जिसका जो काम है वो करेगा या करेगी जिसके कुछ लोगा काम ही यही है कि आपको उल्टा बोलना, आपको नीचे गिराना आपको बुरा फील करवाना क्योंकि उससे उनको अच्छा फील होता है तो आपका जो काम है, वो क्या है? अपने काम पर ध्यान दो और अपना काम करते रो बाढ़ में कही दुनिय धारी दिन की दो हिससे ऐसे हैं जिसको अच्छे से समानना है एक है रात का वक्त, जब आप सोने वाले हो एक है जब आप सुबह उठे हो, ये दो पार्ट अगर आपने अच्छी से मैनेज कर लिया, तो जो बीच का पार्ट है वो अच्छी से निकल जाता है, क्योंकि रात को जो आप सोच करके सोगे, पूरी रात वो सबकॉंशेसली अमारे दिमाग में गुमता रहेगा, और सुबह तक आप उसी जोन में उठोगे, दो तरह के लोग आपको मिलेगे, एक वो जो आपका साथ देंगे, आपको एप्रिशेट करेंगे, दूसरे जो आपको नीचे गिराएंगे, उनसे दूर हो जाओ, और जो आपको एप्रिशेट कर रहे हैं, तो समझ जाओ वो आपके असली तो उनके साथ जोड़ जो, आपको क्या चाहिए, जब सुबह उठे, तो एक रीजन चाहिए है, उठने का और आज काम करने का, वो काम किसके अकॉर्डिक होना चाहिए, फ्यूचर में जो आपका गोल है, उसके अकॉर्डिक, अपने आपको देखो, समझो, जब आप उसके कैस आप से अक करोगे, तो बहुत आगे जा सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, शीरियस नहीं होना है लाइफ में कभी भी, भार से हस्ते खेलते रहना है, अंदर से सिर्फ अपने काम को ले कर के सीरियस होना है, अपनी लाइफ की बड़ी विजन है, उसके लिए जो भी करना पड़ता है महां फर्फपड़ता है चोटा-बोटा जो life में distraction करती है चोटा-बोटा कुछ अच्छा होता है या बुरा होता है वहाँ कोई फर्फ ने पड़ता है लाइफ अचलता रहता है एक चुल में अगर आप कुछ मिलता है तो उससे energy मिलती है फिर आप अपने काम पर focus करते हो वो motivational song भी हो सकता है तो वो हो गया short time लेकिन बहुत सारी ऐसी बाते होती हैं जिसको अगर आप समझ लेते हो तो उसके बाद में वो जो understanding है वो हमिशा के लिए रहती है जिंदगी में अगर कभी कुछ आये अंदर से strongly कि मुझे ये करना है तो करना है तो कल्पे नहीं डालना है लाइफ में जब भी कुछ करोगे तो वहाँ पे success failure रहे गाई रहेगा पॉजिटिव नेगिटिव रहे गाई रहेगा अच्छाई बुराई रहेगी रहेगी लब भी मिलेगा हेट भी मिलेगा सेम इंसान से मिलेगा लाइफ के अलग-अलग faces में इस problem का जो solution है वो क्या है कि आपकी पास में constructive कोई गोल होना चाहिए लाइफ में जिसकी तरफ आप आगे भढ़ते ही चले जाए यह सब जो चीज़े है न फिर इतना असर नहीं करें बिजनस इस अबाउट solving the problem of the other person जितनी बड़ी problem solve करोगे आप और जितने अच्छे से करोगे in comparison to your competitors उतने ही ज़ादा successful हो जाओगे हम खुद अपने आपको रोपते हैं और अपने आपको जितना बेवकू बनाते हैं किजी और को नहीं बनाते हैं अपने माइंड को एक क्लिर गॉल देना पड़ेगा यह गोल है जिसे तुझे अचीव करना है मुझे नहीं बता यह कैसे होगा माइंड तू बता यह कैसे होगा तो brain उसके रास्ते निकालेगा आपको अपने आप उस direction में भगाएगा लाइफ में ना दो चीजे होती है एक होता है जो basic हमारी needs होती है जरूरते होती है जब वो पूरी हो जाती है उसके बाद आप भागता है comfort के पीछे जब life comfortable भी हो जाती है तो आप कुछ बचा ही नहीं लाइफ में अब आपको अगले गोल के बारे में सूचने है अगले गोल क्या है अपनी skills को upgrade करो अपने ले कोई challenges क्रियेट करो अपने mind को develop करने के लिए क्या करना पड़ेगा you need to have a great deal of intelligence and what is intelligence? questioning, you need to question everything motivation हर जगे काम नहीं आता है motivation तब है जब आप पूरी तरह से तूट गए हो आप कुछ भी नहीं कर पा रहे हो उस वक्त आपको motivation काम आएगा motivation सिर्फ अगर आप गिर गए हो और तूट गए हो अंदर से आपको खड़े करने के काम आएगा उसके बात जो important है वो है understanding बड़े तलाब में छोटी मचली होने से अच्छा है छोटे तलाब में बड़ी मचली हो जाओ यह भी एक तरीका है confidence को बढ़ाने का अगर आप एक बड़ा अपना goal सेट कर लेते हो कि this is what I want to be 10 years down the line, 20 years down the line अगर इतना बड़ा goal बनाओगे तो अगर वो नहीं भी बने तो कुछ तो अच्छा बनी जाओगे बट अगर कोई goal ही नहीं बनाओगे तो तो वहाँ पर आपको बहुत challenges नजर आएंगे वहाँ पर आप स्टक हो जाओगे आगे नहीं बर पाओगे जो भी आपकी knowledge का डायरा है और आपके experience का डायरा है वो आपका box है उसके बाहर आप चाहें भी को नहीं सोच सकते because thought cannot operate outside of knowledge and experience आपकी जो success है ना that is directly proportional to the knowledge and experience that is there in your brain अगर आपकी brain में कोई knowledge नहीं है कोई experience नहीं है तो you are as good as a tomato और a potato और an animal किसी काम को आप बहुत ही extraordinary तरीके से करते हो और एक अच्छी नियत के साथ में करते हो ये दोनों चीज़े जब जा करके मिल जाती है तो history create होती है तो कुछ कमाल का होता है माइंड के level पे कुछ problems होती है उन problems को identify करो वो problems क्या है उसकी जड़ क्या है उसको समझ करके उसको sort out करना is the solution of a problem at the level of mind अगर आपको clearly नजर आ जाए कि इस path पे चलने के बाद में 99% chances है कि आप successful हो जाओगो अगर सही से करते हो तो तब क्या figure out करना रहे गया यह तो clear होगे क्या करना है अब सिर्फ यह रहे गया कि कैसे करना है वो सीखना है दो तरह के लोग होते एक होते हैं उनके सामने भी लिजा करके opportunity रख दोगे ना तो कहींगे अरे इसमें तक कोछी नहीं है बकार है यह तो स सबकुछ असान है we are all interconnected and interdependent जैसे ही यह बात हमको समझ आने लग जाती है तो आपके अंदर से एक अलग तरह की energy flow करने लग जाती है जिसमें सबको आप साथ ले करके चलते हों सिर्फ अपने फायदे के बारे में नहीं सोचते हों सबके फायदे के बारे में सोचते हों लाइफ में ups भी आएंगे और downs भी आएंगे तो जब down phase आता है किसी भी इनसान की life में तब वो क्या करता है यह decide करता है कि long term में वो उस career में अपनी छाप छोड़ पाएगा या नहीं छोड़ पाएगा एक है आपके काम को criticize करना एक है आपके बारे में कुछ ऐसा बोलना ज जो भी आप करना चाहते हो इसको center में लिखो फिर उसकी branches निकलेंगी फिर उसकी sub branches निकलेंगी जिस तरह से मारा mind चलता है तो वो जो mind map है वो आपके mind में छप जाएगा तो आपका mind भी एक organized तरीके से सोचना शुरू कर देगा यह फर्क नहीं पड़ता कि आपका background क्या है यह फर्क पड़ता है कि आपकी vision क्या है possibility mindset क्या होता है कि कोई भी काम अगर मैं कर रहा हूँ अगर वो नहीं हुआ तो इसका मंदर यह नहीं है कि मैं फेल हो गया इसका मंदर यह है कि मैं crack नहीं कर पाया there has to be a way life में अपने लिए कोई problem create करो अगर नहीं है तो हमें यह लग हमें कर दो हमें यह हुआ लिए कर अबने जे कर इसका मंदर उपकी अबहर जह में वार थांगर चंदा जए